स्क्रीन पे एक वीडियो देख रहे हैं आप। इस वीडियो में एक समिट चल रहा है और इस समिट में मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति भारत के अंदर दिख रहे हैं। मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति ने भारत से माफी मांगी है मालदीव के लोगों की तरफ से, और क्यों कहा है कि ये सब कुछ ज्यादा दिन का नहीं है। जानेंगे क्या है मामला, भारतीयों ने आखिरकार मालदीव के साथ ऐसा क्या कर दिया है जिसके बाद मालदीव में हलचल मची हुई है। लेकिन सवाल ये उठता है कि मुइजू फिर भी एक के बाद एक कदम ऐसे क्यों उठा रहे हैं। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है और इस वक्त मालदीव के अंदर भी बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पर देख रहे हैं मालदीव। मालदीव वो देश रहा है जो भारत के लिए बेहद महत्वपूर्ण रहा है और भारत ने हमेशा मालदीव की मदद की है। एक समय ऐसा आया था कि जिस डॉर्नियर विमान को हमें मॉरिशस को देना था, हमने उस डॉर्नियर विमान को मालदीव को दे दिया था। और मालदीव में क्या हो रहा है, अब सबसे बड़ी पलटी मुइजू खा रहे हैं। मुइजू के बातों का कोई भी ठौर ठिकाना नहीं है। मुइजू ने ये कहा था कि हमें किसी भी विदेशी सैनिक को अपने देश में नहीं आने देना है, लेकिन यहाँ देखने को मिला कि मुइजू ने चाइना के साथ मिलिट्री एग्रीमेंट तय कर लिए। अब मिलिट्री एग्रीमेंट तय करने का मतलब है कि आने वाले समय में अगर चाइनीज मिलिट्री यहाँ पहुंच जाए तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। वहीं दूसरी तरफ स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, मालदीव की मिलिट्री ने एक कदम उठाया है और कहा जा रहा है कि जिस हेलीकॉप्टर को चलाने के लिए भारत के सिविलियंस पहुंचे थे, 26 की संख्या में भारतीय सिविलियन रिप्लेस कर रहे हैं भारतीय आर्मी को, और जो समझौते के तहत हुआ था उस हेलीकॉप्टर का कंट्रोल लेना चाहता है मालदीव और कहना चाहता है कि अब आज के बाद हमारी सेना ही चलाएगी, तुम नहीं चलाओगे। सिविलियन क्रू वहां क्या करेगा, फिर उन्हें वापस भेज दिया जाएगा। मतलब हेलीकॉप्टर छोड़ के जाओ तुम, यहाँ से निकलो। मुइजू के सिद्धांत कुछ इस तरीके से हैं। क्या भारत चुपचाप बैठकर देख रहा है? भारत कुछ भी नहीं कर रहा है। स्क्रीन पर एक दूसरा आर्टिकल देखिए, मिंट की खबर, मालदीव के राष्ट्रपति ने एक बार फिर से कहा है, जैसे ही चाइना से मिलिट्री पैक्ट साइन हो गया है, इनकी आवाज खुलने लगी है कुछ ज्यादा। और इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने कहा है कि भैया हम हाइड्रोग्राफिक सर्वे डील को नहीं आगे बढ़ाएंगे। कुल मिलाकर कहें तो इनका रवैया जो है वो साफ-साफ ये है कि हम हर हाल में भारत से पंगे लेंगे। भारत ने यहाँ समझाने की कोशिश की और ऐसा नहीं है कि सिर्फ भारत के खिलाफ ही, यहाँ तक कि डोनाल्ड लू स्क्रीन पर देख सकते हैं, डोनाल्ड लू के बाद रिचर्ड वर्मा ये भी पहुंचे मालदीव और मुइजू को समझाया। डोनाल्ड लू ने तो अपना एक स्पीच भी दिया, इंटरव्यू भी दिया और इसमें कहा भी कि मालदीव अगर चाइना के ऊपर अपनी निर्भरता को बढ़ाता है तो ये आने वाले समय में ठीक नहीं होगा। चाइना के साथ निर्भरता बढ़ाने वाले देशों का हालत बहुत बुरा है। सिर्फ डोनाल्ड लू ही नहीं, आईएमएफ ने भी मालदीव को चेताया कि देखो तुम्हारा जो कर्जे का लेवल है, ये कर्जे का लेवल बहुत ज्यादा है और इस वक्त कोई भी ऐसा चीज जो कर्जे को और बढ़ाए ये सही नहीं है। पर मुइजू किसी की भी नहीं सुन रहे हैं। इसका मतलब है कि सिर्फ और सिर्फ वो इस वक्त चाइना के कहे अनुसार चलना चाह रहे हैं। लेकिन हो क्या रहा है? हो ये रहा है कि जो बीज दो तीन महीने पहले बोया गया अब वो फल दे रहा है। स्क्रीन पर हिंदुस्तान टाइम्स की एक आर्टिकल देख सकते हैं आप, जिस आर्टिकल में कहा गया कि मालदीव जाने वाले भारतीयों में तैंतीस प्रतिशत की कमी आई है और ये तैंतीस प्रतिशत की कमी बहुत बड़ी कमी है। स्क्रीन पर एक आंकड़ा देखिए, दो हज़ार अठारह में नब्बे हजार गए थे, दो हज़ार उन्नीस में एक लाख अस्सी हजार भारतीय पहुंचे थे मालदीव, दो हज़ार बीस में तिरसठ हजार पहुंचे थे क्योंकि उस समय महामारी का काल था, दो हज़ार इक्कीस में दो लाख इक्यानवे हजार पहुंचे थे, दो हज़ार बाईस में दो लाख इकतालीस हजार पहुंचे थे, दो हज़ार तेईस में एक लाख तिरानवे हजार पहुंचे थे। इंडियन हाई कमीशन जो है मालदीव में, उसने तेरह दिसंबर तक की ये रिपोर्ट दी थी। अब आपके ख्याल में आएगा कि अच्छा दो हज़ार तेईस में तो कुछ खास नहीं कम हुए थे, और ऐसी आर्टिकल भी छप रही थी उस समय बहुत सारी कि नहीं नहीं कोई खास कमी नहीं आई है। तो चूंकि होता क्या है, काफी पहले से बहुत सारे लोग प्लान बना चुके हैं, टिकट ले चुके हैं, रिफंड नहीं आएगा, पैसे की दिक्कत हो जाएगी, बहुत कारणों से लोगों ने मालदीव का अपना ज्यादा ट्रिप कैंसिल नहीं किया। लेकिन अब नई चीजें, नई ट्रिप नहीं बन रहे हैं और जैसे ही नए ट्रिप नहीं बन रहे हैं, नए बुकिंग नहीं हो रहे हैं, ये नंबर घटता जा रहा है। स्क्रीन पर एक लिस्ट देखिए, मालदीव के अंदर चाइना टॉप पे पहुंच गया है, रूस दूसरे नंबर पर है, इटली तीसरे नंबर पर है, यूके चौथे नंबर पे है, भारत पांचवें नंबर पे है। अब यहाँ पर आपके मन में ख्याल आएगा अच्छा चाइना ने बहुत सारे पर्यटक भेजे होंगे। जी नहीं, यहाँ पर चाइना खुद ब खुद आ गया है टॉप पर, क्योंकि रूस से भी कम हुए हैं और भारत से भी कम हुए हैं यात्रियों का जाना। चाइना अगर भेज भी देता है, मान लीजिए रणनीतिक तौर पर अभी चाइना कहे कि हाँ जी चले जाओ बड़ी संख्या में टूरिस्ट, ठीक है भेज दिया, लेकिन ये चीज ज्यादा लंबे समय तक नहीं रहने वाली है, क्योंकि चाइना और मालदीव की काफी बड़ी दूरी है और ये कभी भी लॉन्ग टर्म नहीं चलने वाला है। टूरिज्म से मालदीव को बहुत अच्छा फायदा हुआ करता था और टूरिज्म में इतनी बड़ी गिरावट के बाद मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति भी हिल गए हैं और उन्हें भी समझ में आ गया है कि अब मालदीव खतरे में पड़ गया है। मालदीव के राष्ट्रपति भारत पहुंचे हैं। भारत में यहाँ इन्होंने जिस तरीके से रिपब्लिक समिट में पीएम मोदी से मुलाकात की, आपको बता दें पीएम मोदी और नशीद काफी पुराने मित्र भी रहे हैं और उसके बाद इन्होंने कई सारी मीटिंग भी की है और इस मीटिंग के बाद उन्होंने ये कहा है कि आप हमें माफ कर दीजिए, मालदीव के लोगों को माफ कर दीजिए, मुइजू की गलती की सजा मालदीव के लोगों को मत दीजिए, आप आइए, आप पर्यटन कीजिए, भारतीय नागरिक पहुंचिए, हम उसी तरीके से आप लोगों की अगवानी करेंगे जैसे पहले किया करते थे। अब मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति ये भी कह रहे हैं कि अच्छा ये तो कुछ दिनों का है ना, मुइजू हैं आज, कल मुइजू नहीं रहेंगे, हमारे रिश्ते खराब नहीं होने चाहिए, हमारे रिश्ते बने रहने चाहिए। लेकिन सवाल ये उठता है कि ये कहने भर से चीजें हल तो नहीं हो जाती है। ठीक है, मुइजू को आज जनता पसंद नहीं करेगी या फिर आने वाले वोट में हटा देगी या महाभियोग लग जाएगा, बहुत सारी चीजें हो सकती है, लेकिन क्या गारंटी है कि उसके बाद फिर कोई ऐसी सरकार नहीं आएगी जो भारत के सामने शर्त रखे। श्रीलंका ने कर्जा ले लेकर अपना बुरा हाल कर लिया और फिर श्रीलंका को बचाने के लिए भारत को कूदना पड़ा, कर्जे से मदद करना पड़ा, पैसे से मदद करना पड़ा। वैसा ही केस बांग्लादेश भी कर सकता है, मालदीव भी कर सकता है। इन देशों के तो मजे हो गए हैं। दरअसल होता क्या है, कई बार ऐसा भी देखने को मिल रहा है कि ये देश जानबूझकर भी फायदा उठाते हैं कि इधर से भी पैसे ले लो, उधर से भी पैसे ले लो, जैसे कि, और ये सीन बहुत खतरनाक होता है। ये बहुत लंबे समय तक चल नहीं सकता है कि भारत अपने पैसे लगा लगा कर दुनिया को बचाते फिरे, अपने पड़ोसियों को बचाता फिरे। ऐसे में जरूरी है कि कुछ न कुछ ऐसे नियम कानून होने चाहिए, कुछ ऐसे अधिकार होने चाहिए जिसकी वजह से कम से कम ऐसे देश जो इस तरीके से पाला बदल कर फायदा उठाने की कोशिश करते हैं उनको लेकर कुछ नियम बनाए जाएं, चाहे वो क्वाड के जरिए हो या फिर किसी और फोरम के जरिए। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में, आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।